Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ aloo aur gehu के आटे से बनने वाला बहुत ही चटपटा कुरकुरा नाश्ता। इस नाश्ते को जब आप एक बार बनाएंगे तो आपको मार्केट के समोसे कचौरी का टेस्ट भी फीका लगेगा और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए इस रेसिपी को बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल। बाउल में मैं ऐड कर रही हूँ एक कप गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिसे हम लोग रोटियाँ बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने नमक ऐड कर दिया है, एक चौथाई चम्मच कलौंजी ऐड की है और एक चौथाई चम्मच ही मैंने यहाँ पे अजवाइन ऐड की है। एक छोटी चम्मच से भी थोड़ा कम ही मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। और अच्छे से हम इन सब चीज़ों को पहले मिक्स कर लेंगे और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका हम एक डो रेडी कर लेंगे। डो आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है फ्रेंड, नहीं तो जो हमारा स्नैक्स बनेगा वो एकदम क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो यहाँ पे देखें आटा मैंने लगा लिया है और इसे ढक के हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। और अभी यहाँ पे मैंने लिया है दो मीडियम साइज का उबला हुआ आलू। आलू को हमें ऐसे बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट करके लेना है फ्रेंड, क्योंकि हमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं चाहिए। आलू को आप देख सकते हैं मैंने ग्रेट कर लिया है और अभी हम इसे एक साइड पे रखेंगे। और इसी टाइम पे मैंने एक पैन डाल दिया है गैस स्टोव पे। साथ में मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को हमें थोड़ा सा गर्म होने देना है और उसी के साथ में मैंने ऐड कर दिया है आधी छोटी चम्मच राई। और यहाँ पे मैंने एक छोटे साइज का प्याज बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्याज भून चुकी है। तो इस टाइम पे मैं आधी छोटी चम्मच डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी हम प्याज के साथ भून लेंगे। और अभी मैंने ऐड किया है दो चम्मच पानी, क्योंकि अभी मैं डालूंगी मसाला और इससे हमारा मसाला जलेगा नहीं। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दी है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, साथ में एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर भी ऐड कर दिया था। और इसे मैंने लो फ्लेम पे भून लिया है। और इसी के साथ में जो हमने आलू ग्रेट करके रखा था वो हम इसमें डाल के अच्छे से भून लेंगे। दो से तीन मिनट इन दोनों चीज़ों को अच्छे से भून लें ताकि मसाले आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने साथ में ऐड कर दिया है स्वाद अनुसार नमक, इसे भी मैंने मिक्स कर लिया है। और इस टाइम पे मैं ऐड कर दे रही हूँ एक मुट्ठी भर के हरा धनिया, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट किया है। और इसे मिक्स करने के बाद भी मैंने थोड़ा सा इसे भून लिया है। और ये हमारी फिलिंग रेडी है, तो हम इसे एक साइड पे रखेंगे। और अभी हम बनाएंगे स्लरी। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है। बाउल में मैं ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच गेहूं का आटा। साथ में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड की है। उसी के साथ मैंने ऐड कर दिया है एक चौथाई चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच कलौंजी ऐड कर दी है। और आटे को अच्छे से पहले मिक्स कर लिया है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे एक मुट्ठी भर के हरा धनिया ऐड किया है, बारीक टुकड़ों में कट करके ऐड करें। आधा कप मैंने पानी लिया है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसे मिक्स कर ले ताकि कोई गुठलियाँ ना रहे। और इस स्लरी को बनाने में मैंने पूरा आधा कप पानी डाला है और ये हमारी पतली सी स्लरी रेडी हो चुकी है।
आटा को रखे हुए भी पाँच मिनट हो चुके थे तो इसे एक बार मैंने गूँथ लिया है और इसे हम दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। बड़ी बड़ी आप देख सकते हैं दो लोई मैंने बनाई है, हाथों पे घुमाते हुए इसे चिकना कर लिया है। सूखा आटा लगा के इसे मैंने बोर्ड पे डाल लिया है और इसकी हम बड़ी सी रोटी बेलेंगे। रोटी जितना मोटा ही हमें इसे बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला या मोटा नहीं रखना है फ्रेंड। तो रोटी यहाँ पे बेल चुकी है और यहाँ पे आप इसकी मोटाई देख लें, बस इतना रखना है हमें। और यहाँ पे जो हमने आलू की फिलिंग रेडी की थी वो हम इस पे फैलाएंगे। आलू की पतली सी लेयर आपको रोटी पे बिछानी है, छोड़ छोड़ के बिल्कुल भी ना डाले फ्रेंड, एकदम एक समान लगाए। तो यहाँ पे देखें इस तरह से मैंने आलू की लेयर बिछा दी है और ये मैंने लिया है यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर। पिज़्ज़ा कटर को एक बार आप सूखे आटे में चला लें और उसके बाद इस तरह से हम इसे कट करेंगे। तो अभी मैंने इसे दो भागों में कट किया है, साथ में मैंने फिर से आटे में इसे डिप किया है पिज़्ज़ा कटर को और फिर चार भागों में कट किया है, फिर से आटे में डिप किया है और फिर इसे छः भागों में कट किया है। आटे में डिप करके जब आप काटेंगे तो ये बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। और यहाँ पे मैंने इसे आठ भागों में कट कर लिया है। और अभी एक जो टुकड़ा है उसके किनारे से इस तरह से उठाते हुए हम इसे रोल कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने रोल कर लिया और हमारा एक नाश्ता रेडी हो चुका है। इसी तरह से हम सारे टुकड़े को रोल कर लेंगे और हमारा सारा नाश्ता रेडी हो जाएगा। तो अगर आपको लगता है कि ये ठीक से पैक नहीं हुई है तो इस तरह से आप बोर्ड पे घुमा लें। और यहाँ पे इसी तरह से मैंने सारे नाश्ते को रेडी कर लिया है और अभी जो हमने स्लरी बनाई थी उसे हम अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे और नाश्ते को इसमें इस तरह से डाल के डिप कर लेंगे। स्लरी की कोटिंग जब अच्छे से नाश्ते पे हो जाएगी तो ऑयल में बिल्कुल भी टूटेगी या बिखरेगी नहीं। तो अभी हम डायरेक्ट इसे ऑयल में ही डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया था पैन में गर्म होने के लिए। ऑयल को हमें मीडियम गर्म करना है और जितना नाश्ता एक साथ आ सकता है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे देखें फ्रेंड, इस तरह से अच्छे से आपको कोट करके ही डालना है। एक एक करके नाश्ता डालते रहें और इसे बिल्कुल भी अभी टच ना करें जब तक ऊपर से ये सेट ना हो जाए। और अभी आप देख सकते हैं फ्रेंड कि ये ऊपर से सेट हो चुकी है। तो मैं एक फोर्क की मदद से इसे इस तरह से पलट रही हूँ। एक बार जब आप इसे पलट दे और नीचे से भी ये सेट हो जाए तो थोड़ी थोड़ी देर पे घुमाते हुए इसे फ्राई कर ले। गैस की फ्लेम को मीडियम रखे फ्रेंड। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे तलेंगे तो ये तुरंत से तल तो जाएगी लेकिन आपका नाश्ता क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो यहाँ पे देखें फ्रेंड, मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट घुमाते हुए अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अभी आप इसके कलर को देख के समझ सकते हैं कि ये ऊपर से कितना क्रिस्पी दिख रहा है, साथ में ये देखने में भी कितना प्यारा सुंदर दिख रहा है। तो इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और बाकी के नाश्ते को भी मैंने इसी तरह से फ्राई कर लिया है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.